मुस्लिम धर्मगुरु जामा मस्जिद के पेश इमाम कारी इसहाक गोरा ने तमाम अहले वतन को आने वाली ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश की। अपील करते हुए मुस्लिम लोगों से कहा कि कुर्बानी खुले में ना करें, उसके अवशेष सड़कों पर ना फेंके, अगर उसको कहीं ले जाना है तो नगर निगम की तरफ से जो सुविधा मुहैया कराई गई है वहीं पर ही उसको डालें, साफ सफाई का ध्यान रखें और दूसरों को अपनी तरफ से कोई तकलीफ न पहुंचे, इस बात का भी पूरा ख्याल रखें। ईद की नमाज मस्जिदों में पढ़ें, ईदगाह में पढ़ें, जहां पर मना किया गया है, जैसे सड़कों पर प्रशासन की उस गाइडलाइन को भी फॉलो करें।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अहले वतन को आने वाली ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करता हूँ और अपील करता हूँ कि क़ुर्बानी खुले में ना करें और जो उसके फुज़ला हैं उसको सड़कों पर ना फेंकें। अगर उसको कहीं ले जाना है तो नगर निगम की तरफ से जो सुविधाएं मुहैया कराई गई हैं वहीं पर ही उसको डालें। मज़हब इस्लाम पाकीज़गी की तलकीन करता है, साफ सफाई की हिदायत देता है और उसको पसंद करता है। कुर्बानी जैसे इबादत है वैसे ही पाकीज़गी, साफ सफाई और दूसरों को अपनी ज़ात से कोई तकलीफ ना पहुंचे, इस बात का पूरा ख्याल रखना भी इबादत है। मैं तमाम लोगों से अपील करूंगा कि ईद की नमाज मस्जिदों में पढ़ें, ईदगाह में पढ़ें, जहां पर नमाज पढ़ने के लिए मना किया गया है जैसे सड़कों पर, तो उस गाइडलाइन को भी फॉलो करें। मैं एक बार फिर तमाम लोगों को ईद उल अज़हा की बहुत दुआओं के साथ मुबारकबाद पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।